हेलो एपरिबड़ी, वेलकम तो अरान एंटेटेन्मेंट, नोबड़ी, मुवी के ओरो लेंथ, एक घंटे 30 मिनिट किये, और कहानी स्टार्ट होती है, हर्च मैंसल, जो की अपनी फैमिली की साथ एक ठीक ठाक लाइफ जीरो होते है, निकिन की लाइफ में कुछ भी अब उसके बाद में क्या ट्विस्टन टरंस आता है, यह जानने के लिए आपको यह मुवी देखनी पड़ीगी, यार मैं आपको एक ही जिस कह सकता है, अगर आप लोग जॉन विक फ्रेंचाइज के बहुत बड़े वाले फैन हो, अगर आपको गैंग्स ओफ लेंडन के बाद किसी मुवी में इस थरीकी की चीजे देखे होगी, एक दव एंटेटेइनिंग मुवी है, और मैं आपको एक चीज बता दू, कि यह मुवी उन फ्रेंचाइज में से एक आती है, जिसका पार्ट टू, पार्ट थ्री, पार्ट फॉर, मतलब जितने भी पार्ट बने सब्सक्राइब चाहिए. जिए जिस तरह के चाहिए, यहां पर को ग्या जवाप और चेजिंग सीक्वेंस, आच्छी तरह से शूट किया है, प्लस जो इसका क्लामेक्स के चाहिए, जिस अंदाज में यहां पर प्रेजेंट एरा थाई, तारिफ ज़नी पड़ेगी इसकी करूं तो भाई हर एक एकसे सिटुएंस में जो आपको सौंग सुनने को मिलता है वो एक अलगी फ्लेवर देता है इस मुवी में यार मतब आज वर्ट्स नहीं इस पर्टुकलर मुवी के लिए अगर एक्टरस के परफॉरमेंस की बात करूं तो भाई जो लेवल का परफॉरमेंस यहां पर उन्होंने किया है जो उनकी बॉड़ी लेंग्विज थी तुरौड मुवी आप बस उन्हीं को देखते हो यार और चितने भी सपोर्टिंग एक्टर से सब लोगों ने अपने इससे के रोल को बहुत एक्ची तरह से नहीं और यह जो मुवी की एडिटिंग भी बहुत ही घजब की कि यह डिरेक्शन भी बहुत उन्दा है और ओवरल देखा जातो है यह मुवी मेरी परसनल फेवरेट बन चुकिए 2021 की हाँ पैरेंटल गाइडेंस की बात करो तो यह मुवी आप अपने घर पे नहीं देख सकते बिकाउस आफ वाइलेंस ब्लोड शेट बहुत ही जादा है यह सिर्फ एडल्स लोक के लिए बनाए गई मुवी है मैं इसको रेटिंग दूआ 10 और चाहता हूं कि इसका पार्ट तू बहुत ही जल्दे है और मेबी 2022 यह 23 में देखने को मिल जाए लेकिन हाँ इंडिया में ज़रूर रिली तो जादा चले लोगे शेयर भी रहते हैं बिलते हैं नहीं सोड़ों को तिल देन बाए